अगर मैं लास्ट फोर इयर्स के NEET के पेपर का एनालिसिस करूं तो अगर तुम इस पैटर्न को देखोगे, इस ग्राफ को देखोगे, स्पेशली रेड वाले को देखोगे, तो तुम्हें एक ऐसा सा शिफ्ट दिखेगा। 2021 में पेपर एकदम से डिफिकल्ट गया, उसके बाद फिर ऐसे हो गया। जितने इजी और मॉडरेट क्वेश्चन आते थे वो एक तरह से एक्सचेंज हो गए थे। तो इससे हम क्या सीख सकते हैं? लेट्स एनालाइज, प्रॉपर एनालाइज करते हैं हम पेपर को। हम डिफिकल्टी वाइज एनालाइज करेंगे, साथ में हम proper topic wise, chapter wise कि किस चैप्टर से किस तरह के क्वेश्चन चेंज होने लगे हैं, क्या शिफ्ट आ रहा है, क्या नहीं आ रहा है in last four year. Let's analyse. चलो यार स्टार्ट करते हैं ना। तो ये कंपैरिजन है लास्ट फोर इयर्स के पेपर का। तो देखो सबसे पहले बात करते हैं ना अपना 2020 का अगर हम पेपर देखें ना, तो देखो मैक्सिमम इजी था, बिल्कुल गिने चुने डिफिकल्ट पेपर थे, डिफिकल्ट क्वेश्चन थे, और वन थर्ड तुम्हारा मॉडरेट था ना, जो कि एक आसान NEET का पेपर कहलाता है। 2021 में ये ट्रेंड तुम्हारा सडनली चेंज हो गया। 2021 में ये ट्रेंड सडनली चेंज हो गया। इतने इजी क्वेश्चन में से सिर्फ वन फोर्थ इजी क्वेश्चन बचे। बच्चों की हालत खराब हुई 2021 में। Two third question, two third question difficult थे पेपर के। 50 में से टू थर्ड क्वेश्चन मॉडरेट थे, सॉरी डिफिकल्ट नहीं मॉडरेट, एंड अच्छे खासे डिफिकल्ट क्वेश्चन, अगर मैं एग्जैक्ट नंबर बोलूं तो आठ डिफिकल्ट क्वेश्चन थे पेपर में, एग्जैक्ट बोलूं तो, ठीक है। फिर 2022 में एकदम से फिर शिफ्ट हुआ, 2021 में ऐसा क्या फिर शिफ्ट आया, फिर इतने सारे इजी क्वेश्चन। हाँ 2020 से थोड़ा सा डिफिकल्ट था ये पेपर, पर देखा जाए तो मोर और लेस सेम था ना। 2022 का 2020 से डिफिकल्ट था, मोर और लेस सेम था। 2023 देखें तो अब देखो क्या हो रहा है, 2023 किसके जैसा दिख रहा है, 2020 जैसा दिख रहा है, 2022 जैसा, इन इसके जैसा तो नहीं है ना। तो देखो इसमें क्या हुआ, डिफिकल्ट क्वेश्चन तो नहीं थे इस बार भी, जैसे 2020 में नहीं थे इस बार भी नहीं थे भाई। दो क्वेश्चन थे जिनको डिफिकल्ट में अपन ने डाला, क्योंकि कुछ तो डालेंगे ना, जिनमें थोड़ा बहुत करना पड़ रहा था। बाकी पेपर सॉल्यूशन मैंने बना के डाल दिया चैनल पे, तुम देख सकते हो ना, पूरा पेपर सॉल्यूशन है ना, हर साल का मिल जाएगा तुम्हें। पर देखा जाए तो 2020 और 2023 ऑलमोस्ट सेम था, है ना, ऑलमोस्ट सेम था, पर इसमें इजी क्वेश्चन हल्के से कम हो गए 2023 में और मॉडरेट क्वेश्चंस तुम्हारे बढ़ गए हल्के से ना। तो ये ये अपन को एक पैटर्न दिख रहा है पेपर का, है ना। तो हम बोल सकते हैं 2023 का पेपर, ये तीनों ही आसान पेपर में कहलाएंगे। 2020, 2022, 2023, 2021 डिफिकल्ट पेपर, जैसे 2016 में था। अगर तुमने करे हो क्वेश्चंस तो तुमको पता होगा, जो बच्चे सीरियस एस्पायरेंट हैं they will be knowing it. तो 2023 के पेपर का जो लेवल गया वो इन दोनों के बीच में कह सकते हैं, कहीं ना कहीं इन दोनों के बीच में गया है ना। 2020 से डिफिकल्ट था हल्का सा, 2022 से हल्का सा कम था, ठीक है। बाकी बोले तो सड़ा पेपर ही था, है ना। चलो आ जाओ सेक्शन वाइज भी बात करते हैं ना। तो 2020 2020 में सेक्शन जैसी कोई चीज नहीं थी, 45 क्वेश्चन आते थे, 45 करने होते थे आपको। 2021 से हमारा पैटर्न चेंज हुआ, दो तरह के सेक्शन आते हैं पेपर में, section A, section B. Section A में 35 में से 35 क्वेश्चन करने होते हैं, जो जनरली इजी और मॉडरेट का कॉम्बिनेशन होता है। सेक्शन बी में 15 क्वेश्चंस आते हैं, जिसमें से हमको सिर्फ 10 क्वेश्चन करने होते हैं, वो मॉडरेट और डिफिकल्ट क्वेश्चंस का कॉम्बिनेशन होता है। चलो 2021 से स्टार्टिंग करते हैं। सेक्शन ए में देखो, है ना, पहले सेक्शन ए का एनालिसिस करते हैं।
35 में से 35 क्वेश्चन हमको करने होते हैं। आई थिंक कलर्स का मतलब सबको समझ में आ गया ना, ग्रीन मतलब आसान, <laughs> रेड मतलब डिफिकल्ट, <laughs> गुलाबी मतलब मॉडरेट, है ना, इतना तो समझ गए ना सब। हाँ, इतने स्मार्ट हो तुम, है ना। चलो तो देखो 2021 में देखें सेक्शन ए में कोई डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं है 2021 में, है ना। टू थर्ड तुम्हारे मॉडरेट थे, वन थर्ड तुम्हारी इजी थे, है ना। ट्वेंटी दो हज़ार इक्कीस जो कि डिफिकल्ट पेपर कहलाता है NEET के हिसाब से। 2022 में एकदम से सडनली ट्रेंड बदल गया, इतने सारे मैक्सिमम तुम्हारे इजी क्वेश्चन, बिल्कुल थोड़े से 30% के अराउंड मॉडरेट, और एक इन्होंने डिफिकल्ट यहाँ पर भी डाल दिया था सेक्शन में, वरना सेक्शन में डिफिकल्ट नहीं आता, पर एक आ गया, खैर उससे फर्क नहीं पड़ता, है ना। नहीं, फर्क इसलिए पड़ता है क्योंकि सेक्शन बी में तुम जो डिफिकल्ट वाले होते हो उनको चुन के छोड़ते हो, क्योंकि तुम्हें 10 में से 5 क्वेश्चन छोड़ने हैं, तो यहाँ पे थोड़ा सा फर्क तो पड़ गया था, ठीक है। 2023 की बात करें, अभी जो पेपर आया है अगेन इसके जैसे ही है, है ना, इस सॉरी इसके जैसा तो नहीं है, इसके जैसा है पर इससे आसान है 2022 से, है ना। इसके जैसा तो बिल्कुल नहीं है 2021 जैसा, है ना, 2022 जैसा ही है पर इससे आसान है क्योंकि इतने सारे हैं ना। सीधे सीधे देखा जाए तो थ्री फोर्थ क्वेश्चन तुम्हारे इजी आ गए, वन फोर्थ तुम्हारे मॉडरेट लेवल थे। मैक्सिमम इजी इजी देख के मारने वाले क्वेश्चन थे। तुमने भी पेपर करा होगा, नहीं करा तो देख लेना भाई सॉल्यूशन, धड़ धड़ तुम खुद से कर लोगे, सॉल्यूशन देखने की आवश्यकता नहीं है, बाकी मैंने बना के डाल दिया है ना। यहाँ पे एक डिफिकल्ट क्वेश्चन आ गया था, तो यहाँ पे फंस क्यों गए, क्योंकि यहाँ पे 35 में से 35 करने थे, तो अगर ये क्वेश्चन तुम नहीं कर पा रहे तुम्हारा नंबर सीधा सीधा गया है, ठीक है। बट फिर भी NEET 2022 में अगर तुम्हें पता हो, NEET 2022 में पता हो तो 4 students, है ना, my 4 students secured 180 out of 180 marks. चार students के 180 में से 180 नंबर थे एग्जैक्टली। ये एक छोटे से बैच का रिजल्ट है, अराउंड 500 students के, जो बच्चे मुझसे 1 ईयर या 2 ईयर एक्सक्लूसिवली unacademy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर पढ़े थे, एक्सक्लूसिवली, कहीं और नहीं, है ना। And we produce the best result batch wise in whole India. आप इंडिया में जितने भी ऑनलाइन या ऑफलाइन कोचिंग जानते हो, kota से लेके दिल्ली तक जितने भी आप कोचिंग जानते हो, आपका जो भी शहर है, आप जाना किसी भी एक बैच से कंपेयर कर लेना, आपको इसका 50% भी रिजल्ट नहीं मिलेगा फिजिक्स में। We undoubtedly we produce the best result of NEET 2022 और सेम हम NEET 2023 में भी करने वाले हैं, just waiting for the result, है ना। तो 4 students secured 180 out of 180, 43 students secured 160 plus marks with Om Prabhu securing all India 44 rank. अभी एम्स दिल्ली में पढ़ रहा है, ये 2 साल का स्टूडेंट था, 2 ईयर स्टूडेंट था, है ना। और जैसे संदीप, अश्विनी, ये तुम्हारे ड्रॉपर स्टूडेंट थे 1 ईयर वाले, है ना, ठीक है। तो मैं एक चीज बता देता हूँ बस क्विकली, अगर कोई बच्चा NEET 2024 के लिए ड्रॉप लेना चाहता है तो हमारा बैच थर्टींथ में से आ रहा है, super achiever batch, Kota के टॉप 6 टीचर्स। और जो बच्चे मेरे पर्सनल गाइडेंस में प्रिपरेशन करना चाहते हैं वो PhysicsLive code use करके ये प्रिपरेशन कर सकते हैं, PhysicsLive code use करके कर सकते हैं। अच्छी बात यह है कि अगर तुम ये वीडियो आज देख रहे हो, थर्टींथ में से पहले देख रहे हो, तो अभी 20% ऑफ चल रहा है, और थर्टींथ मई के बाद प्राइस हाइक होने वाला है, तो प्लस subscription की प्राइस जो 30,000 है वो, वो 12,000 बढ़ जाएगी, 42,000। आइकॉनिक की प्राइस जो 52,000 है वो 20,000 बढ़ जाएगी, 72,000 हो जाएगी, है ना। और ये सिंगल बैच है, इसमें से भी एक सिंगल बैच मिलता है तुम्हें, है ना, ठीक है।
इसकी प्राइस ऑलरेडी बढ़ गई है नाइन थाउजेंड से फोर्टीन थाउजेंड हो गई है ना। ये मैं से बोलता हूँ, अगर इन दोनों को अफोर्ड ना कर सको तभी इसको खरीदना है। बाकी इस बैच के बारे में अगर डिटेल में जानना चाहते हो, kota के टॉप सिक्स टीचर मिलने जो kota के सबसे बेहतरीन टीचर थे, मैंने एक वीडियो डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, उसको देख लेना, उसमें मैंने पूरा डिटेल में तुम्हें इसके बारे में बता रखा है ना। बाकी एक चीज ध्यान रखना, जो बच्चा PhysicsLive कोड यूज करके subscription लेता है उसको मेरे पर्सनल गाइडेंस में उसकी पूरी प्रिपरेशन होती है। इंडिया की बेस्ट डाउट सॉल्विंग है, प्रीमियम ग्रुप में उसको एंट्री मिलती है। ये सिर्फ न्यू subscription पे है, वन ईयर या टू ईयर के प्लस या आइकॉनिक subscription पे। क्या क्या होता है क्या क्या नहीं होता ये तुम देख सकते हो, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। बाकी इस पे भी एक बिल्कुल एक डिटेल्ड वीडियो बना के मैंने डाल दिया है, उसकी भी लिंक तुम्हें डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो जो बच्चे इंटरेस्टेड हैं वो इसको देख सकते हैं ना, जो बच्चे इंटरेस्टेड हैं वो इसको देख सकते हैं ना। बाकी एक चीज ध्यान रखना, जो बच्चा PhysicsLive कोड यूज करके subscription लेगा वो मुझे व्हाट्सएप पे जरूर मैसेज कर देना कि प्रतीक सर मैंने आपका कोड यूज करा है, please take me under your personal guidance. उसकी पूरी प्रिपरेशन मेरे पर्सनल गाइडेंस में होगी। एक साल वो मेरे पर्सनल गाइडेंस में रहेगा, चाहे फिजिक्स केमिस्ट्री बायो सब मेरी जिम्मेदारी है। केमिस्ट्री तक के डाउट करते हैं हम यहाँ पे, बायो के भी कर देते थे पर बायो में आते ही नहीं थे लोगों के, वो क्लास के अंदर हो जाते हैं, जरूरत पड़ेगी तो वो भी कर देंगे। पर ना मैक्सिमम फिजिक्स और केमिस्ट्री में दिक्कत होती है, वो कर लगा वो है तुम्हारे पूरे डाउट सुबह से लेकर रात तक, कभी भी संडे होली दिवाली कोई भी दिन हो, हर दिन तुम्हारे डाउट होने वाले, हर दिन ऑडियो कॉल पे टीचर के साथ डिस्कशन कर सकते हो, मुझसे बात कर सकते हो, कोई डिमोटिवेटेड हो, हर रोज एवरी डे होते हैं ये सेशन, है ना, हर रोज। और ये हम पिछले तीन साल से सक्सेसफुली चला रहे हैं, इसीलिए इंडिया का बेस्ट रिजल्ट प्रोड्यूस कर पा रहे हैं, है ना। तो वो व्हाट्सएप पे जरूर मैसेज कर देना, मेरा व्हाट्सएप नंबर तुम्हें डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। और मैं लिख देता हूँ यहाँ पे, लो, है ना, seven zero four triple two double three six nine, है ना। तो ये NEET 2022 का। चलो आगे बढ़ते हैं ना, चलो आगे बढ़ते हैं। तो हाँ भाई बात करते हैं ना, तो सेक्शन में ये आ गया था ना, ये सेक्शन ए का एनालिसिस हो गया। अब सेक्शन बी का एनालिसिस करते हैं बेटा। इसमें हमको 15 में से 10 क्वेश्चन करने होते हैं। तो ये ध्यान करो ये मॉडरेट और डिफिकल्ट का मिक्सचर होता है, है ना, ये मॉडरेट डिफिकल्ट का मिक्सचर होता है, कुछ ईजी भी आ जाते हैं। तो सोचो अब पांच छोड़ने तो कौन से छोड़ेंगे, <laughs> मतलब ये कोई बताने वाली बात नहीं। ऑफकोर्स अपन को डिफिकल्ट वाले चुनते ही छोड़ने हैं, अपन को चुनते ही छोड़ने हैं, अपन को 10 आसान और मॉडरेट वाले करने हैं। तो 2021 की बात करें तो ये पेपर डिफिकल्ट था, क्योंकि यहाँ पे क्या हुआ था, सेवन है ना, एट नहीं था ना, सॉरी सेवन तुम्हारे डिफिकल्ट क्वेश्चंस थे और एट तुम्हारे मॉडरेट क्वेश्चन थे। एग्जैक्टली बोलो तो सेवन डिफिकल्ट और एट मॉडरेट थे, एक भी इजी नहीं था इसमें 2021 में। तो तुम्हें क्या करना था, अब अच्छी बात है सात डिफिकल्ट में से पांच तो तुम छोड़ दोगे, अब पर तुम्हें दो डिफिकल्ट अटेम्प्ट करनी पड़ेंगे ना, इसलिए अच्छे लेवल पे अपन को तैयारी करनी थी ना। तो वही बच्चे बहुत अच्छे नंबर ला पाए थे, है ना, वही बच्चे बहुत अच्छे नंबर ला पाए थे। ये 2021 की कहानी है, है ना। यहाँ पर भी मेरे स्टूडेंट 176 मार्क्स तक लेके आए थे, है ना, ठीक है। अब आ जाते हैं 2022 और 23 पे, तो ये दोनों कुछ कुछ एक जैसे दिख रहे होंगे ना, 2023 वाला हल्का सा आसान दिख रहा होगा। तो देखो अगेन यहाँ पे ट्वेंटी ट्वेंटी में 50% मॉडरेट क्वेश्चन थे, तो 10 में से 8 तो तुमने, 10 में से 7 तो तुमने लेट से ये वाले कर डाले ना, 15 में से 7 ही वाले कर डाले है ना, ईजी थे, 5 ईजी थे, ये भी तुमने पकड़ के लिए। तो डिफिकल्ट वाला तुम्हें अटेम्प्ट करने की जरूरत ही नहीं पड़ी, डिफिकल्ट वाला तुमको करने की जरूरत ही नहीं पड़ी। 3 क्वेश्चन डिफिकल्ट थे, 5 तुम छोड़ सकते हो। देखो 3 क्वेश्चन डिफिकल्ट थे, 5 छोड़ सकते हो, सीधे सीधे छोड़ गए, तो डरने की जरूरत ही नहीं पड़ी। 2023 में भी डरने की हमको कोई आवश्यकता नहीं पड़ी, क्यों? क्योंकि सिर्फ 2 क्वेश्चन डिफिकल्ट थे उनको छोड़ दिया, 5 छोड़ने थे, 2 डिफिकल्ट छोड़ दिए, बाकी 3 मॉडरेट में से छोड़ दिए।
दो तुमने इजी वाले, तीन तुमने इजी वाले पकड़ लिए, बाकी के मॉडरेट वाले पकड़ लिए। तो यहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट्स के 180 आउट ऑफ 180 आएंगे ना। अब कितने आएंगे, मेरे कितने स्टूडेंट्स के आएंगे 180 out of 180, 15, 10, 30, I don't know, result आएगा तभी बताएंगे। कितने स्टूडेंट्स 160 प्लस लेके आएंगे फिजिक्स में, 150 से ज़्यादा होंगे, 100 से ज़्यादा स्टूडेंट्स होंगे, मुझे नहीं पता, वील लेट यू नो, है ना, जो भी रिजल्ट आएगा वील लेट यू नो। तो ये एनालिसिस है तुम्हारा, है ना। चलो अब मैं चैप्टर वाइज भी तुम्हें बता देता हूँ कंप्लीटली, है ना, चैप्टर वाइज एनालिसिस देख लो ना। देखो ये, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है ना। मैं चैप्टर्स की कलर कोडिंग कर देता हूँ, सबसे पहले बड़े बड़े वाले बता देता हूँ ना, ठीक है। मैकेनिक्स की बात कर लेते हैं, ब्लैक से अपने दिमाग में डालो, ये ब्लैक सा जो भी कलर है ना भाई अपन को नहीं पता ना, ग्रे ब्लैक जो भी है, मैकेनिक्स है ना। फिर आ जाओ इलेक्ट्रोडायनेमिक्स, येलो वाला, क्योंकि यही सबसे ज्यादा दिख रहा है, येलो और ब्लैक है ना, क्योंकि ये सबसे बड़ा चैप्टर होता है ना इलेक्ट्रोडायनेमिक्स। मैकेनिक्स मतलब तुम समझ लो इलेवेंथ की फिजिक्स का seven, sixty to seventy, seventy percent syllabus है ना। तो ये मत समझना इससे ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं, ये बड़ा भी है, इसको तैयार करने में अगर अच्छे से बात करें तो 5 महीने लग जाते हैं। इलेक्ट्रोडायनेमिक्स भी लगभग तुम्हारा 60% सिलेबस है Class 12th का। तो ये मत सोचना कि इन दोनों से ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं, हाँ मतलब आते हैं क्योंकि बड़े भी उतने ही हैं, है ना। तो ये डीबी अपन को सही एनालिसिस करना जरूरी है, वरना कई बार क्या होता है बायो के टीचर या बच्चे भी आके भाई फिजिक्स एनालिसिस कर जाते हैं और वो गलत इंटरप्रेट कर लेते हैं, वो, वो बहुत सारे वेरिएबल्स का मतलब ही नहीं समझते, तो अपन को सही एनालिसिस करना जरूरी है। चलो आओ करते हैं, चलो तो मैकेनिक्स, इलेक्ट्रोडायनेमिक्स, लाल लाल थर्मल फिजिक्स तुम्हारी favourite, S H M wave, modern blue blue जो दिख रहे हैं, मॉडर्न खतरनाक है, तुम देख रहे हो मॉडर्न, देख रहे हो भाई, मॉडर्न, मॉडर्न देख रहे हो। देखो बताता हूँ, अगर कोई बोले ना सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहा हूँ, मॉडर्न, मॉडर्न एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट। क्यों? तैयार करने में कितना समय लगता है? 2 वीक्स। देखो मैं तुम्हें सही एनालिसिस करवाता हूँ, तैयार करने में लगते हैं 2 हफ्ते, बस 2 हफ्ते में तुम्हारे तगड़े तरीके से तैयार हो जाती है तुम्हारी मॉडल। और 3 हफ्ते ले लो, 2 2, चलो मैं मान लेता हूँ, अब अलग अलग तरह के बच्चे होते हैं ना यार, कोई ट्वेल्थ वाला बच्चा, कोई ड्रॉपर है, 2 टू 3 वीक्स मान लेते हैं, तगड़ी वाली तैयार करो। और मैं बहुत डिटेल में पढ़ाता हूँ मॉडर्न फिजिक्स, और हम इसको स्टार्टिंग में करते हैं, एंड में नहीं करते। मैक्सिमम जगह मॉडर्न फिजिक्स एंड में पढ़ाते हैं और जल्दबाजी में एक आध हफ्ते में उड़ा देते हैं, बोल देते हैं एनसीईआरटी से पढ़ लेना। कभी नहीं, हम इसको इतने आराम से और इतने अच्छे से पढ़ते हैं ना, पूरा मॉडर्न फिजिक्स, पूरा मॉडर्न फिजिक्स। क्यों? फ्री के नंबर है। क्या बोल रहा हूँ? फ्री के नंबर है। अगर ये तुमने अच्छे से पढ़ ली तो इसका क्वेश्चन 100% तुम्हारा एग्जाम में सॉल्व होता है, 100% एग्जाम में सॉल्व होता है इसका क्वेश्चन। तो देखो यार 2020 में 1/4 पेपर, 2-3 हफ्ते में 1/4 पेपर, 1/4 नंबर मिल गए, 16% पेपर, 22% पेपर, 16% पेपर। देख रहे हो कितने सारे क्वेश्चन तुम्हारे इसमें से आते हैं, मतलब 10-12 क्वेश्चन तो मान के चलो मॉडर्न फिजिक्स अकेले में से 2-3 हफ्ते में मिल जाते हैं, तो इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट कुछ भी नहीं है, ठीक है। मैकेनिक्स तैयार करने में अगर अब वो डिपेंड करता है कौन सा बैच है ना, मैं इलेवन ट्वेल्थ के बैचेस की बात करूँ तो भाई 5 महीने मान के चलो, 5 मंथ अच्छे से तैयार करने में। इलेक्ट्रोडायनेमिक्स भी यार तुम अच्छे से बात करें इलेवन, इलेवन ट्वेल्थ की बात है ना। ड्रॉपर में ऑफकोर्स आधा टाइम हो जाता है, ड्रॉपर वाले के लिए आधा टाइम मान सकते हैं, जो भी मैं बोलता हूँ ना, तगड़े तरीके से तैयार करना है ना सब, बिल्कुल 5 मंथ। तो हाँ इसमें से देखो ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं, तुम देख सकते हो ना, 22% आया था मैकेनिक्स, फिर बढ़ गया मैकेनिक्स 2021 में, फिर 2022 में और बढ़ गया 32%, और अभी भी उतना ही है ना, सेम है। 2022 और 2023 में अच्छे खासे क्वेश्चन है मैकेनिक्स से, 1/3 पेपर मैकेनिक्स से है, पर इसको तैयार करने में भी बहुत समय लगता है ना।
इलेक्ट्रोडायनामिक्स की बात करें, अगेन फाइव मंथ लगते हैं। ट्वेल्थ का सिक्सटी परसेंट सिलेबस है, यहाँ पे थर्टी परसेंट था, यहाँ पे फोर्टी परसेंट आया, फिर थर्टी परसेंट आया और इस बार थर्टी सिक्स परसेंट। तो इनमें से तो ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं, ज़्यादा समय भी लगता है ना, ठीक है। थर्मल फिजिक्स एक देखो है ना, लगभग ट्वेंटी ट्वेंटी में तो मचा दिया भाई <laughs> ट्वेंटी ट्वेंटी में तो इसने मचा दिया था भाई थर्मल फिजिक्स ने, है ना। अराउंड चार से पाँच क्वेश्चन, इलेवन परसेंट, और फिर जनरली फोर परसेंट के अराउंड रहती है तुम्हारी, देखो है ना, हर बार फोर परसेंट के अराउंड रहती है तुम्हारी थर्मल फिजिक्स, है ना। मैं एग्जैक्ट नंबर ऑफ क्वेश्चन भी अभी तुम्हें बताने वाला हूँ ना। और थर्मल फिजिक्स भी एक इंपॉर्टेंट पार्ट में आता है। देखो इंपॉर्टेंट तो सब कुछ है, पर अगर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से अपन बोले, देखो अब तो जो जो बच्चे इस वीडियो को स्टार्टिंग में देखना है प्रिपरेशन की, तुम्हें तो सब कुछ पढ़ना है। जो बच्चे एंड में देख रहे हैं तो तुम्हें पता होगा कि तुम्हें किस पे ज़्यादा फोकस करना है, कम समय में ज़्यादा नंबर तुम्हें कहाँ मिलने वाले हैं। क्यों? क्योंकि थर्मल फिजिक्स एक तो कम समय में तैयार हो जाती है, आसान है, पढ़ ली तो हंड्रेड परसेंट नंबर आएंगे, ठीक है। अगला फायदा क्या होता है मॉडर्न थर्मल फिजिक्स का, बहुत सारा पार्ट फिजिकल केमिस्ट्री के साथ कॉमन है, इसका भी बहुत सारा पार्ट फिजिकल केमिस्ट्री के साथ कॉमन है, तो फिजिक्स में भी नंबर देता है, केमिस्ट्री में भी नंबर देता है, ठीक है। इसके अलावा यूनिट्स एंड डायमेंशन एक बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, अभी बताऊंगा, इसमें भर भर के क्वेश्चन आए इस बार, है ना। यूनिट्स एंड डायमेंशन तुम्हारा बहुत क्वेश्चन आ जाते हैं, करंट इलेक्ट्रिसिटी से आ गए, एसी से आ गए, बताएंगे अभी तुम्हें दिखाएंगे, है ना, ठीक है, ये एनालिसिस है ना। बाकी एस एच एम वेब देखो लगभग उतना ही चलता है तुम्हारा, चार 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 परसेंट, वो फिक्स उनके क्वेश्चन आते हैं ना। ऑप्टिक्स देखो है ना, दस परसेंट था यहाँ पे, यहाँ पर भी आठ परसेंट आठ परसेंट, लगभग उतना ही चल रहा है बाकी का तुम्हारा, है ना, ठीक है। अब देखो एग्जैक्टली मैंने चैप्टर वाइज भी यहाँ पे तुम्हारे डाल दिए दो हज़ार बीस के, किस चैप्टर से कितने क्वेश्चन आए, कितने इजी मॉडरेट डिफिकल्ट, ये मैं तुम्हें अब एग्जैक्ट एनालिसिस नहीं, तुम आराम से देख लेना, मैं तुम्हें ये टेलीग्राम चैनल पे पूरा शेयर कर दूंगा। टेलीग्राम चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन में लिए। सेक्शन ट्वेंटी ट्वेंटी वन में सेक्शन ए में, सेक्शन बी में पूरा एनालिसिस है। ट्वेंटी ट्वेंटी टू, ट्वेंटी ट्वेंटी टू मैं इसका निष्कर्ष बता दूंगा। ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री ये है ना, मैं तुम्हें फाइनल निष्कर्ष बता देता हूँ, है ना। तो देखो पेपर तुम्हारा ये है, ये तुम्हें पूरा मिल जाएगा, चिंता मत करना। लो टेलीग्राम आईडी लिख देता हूँ, लो टेलीग्राम आईडी लिख लो बेटा, ये पूरा तुम्हें मिल जाएगा, चिंता मत करना। टेलीग्राम पे शेयर कर रहा हूँ, at the rate NEET underscore physics, ठीक है। और ऐसा डिटेल्ड एनालिसिस कहीं और नहीं मिलेगा ना। और भाई जब मैं टेलीग्राम पे डालूंगा, यहाँ पे वाटर मार्क लगा के डालूंगा, वरना यूट्यूबर पूरा चुरा लेते भाई कंटेंट, पूरा चुरा लेते, सीधा का सीधा चुरा लेते, तो वाटर मार्क लगा के डालूंगा, यहाँ पे तुम्हें अच्छे से दिखा दिया, ठीक है, है ना। तो दो हज़ार बीस, दो हज़ार इक्कीस, दो हज़ार बाईस, दो हज़ार तेईस, है ना। तो इजी क्वेश्चन देखो लगभग बराबर है, यहाँ पे एकदम से कम हो गए थे। एक तरह से दो हज़ार इक्कीस में इजी और मॉडरेट का नंबर स्विच हो गया था बाकी सबसे, और दो हज़ार सोलह का पेपर भी ऐसे ही था ना। अब वो पुराना हो गया इसलिए मैंने नहीं करा, पर इसी लेवल, इससे भी डिफिकल्ट था वैसे दो हज़ार सोलह का तो, है ना। डिफिकल्ट क्वेश्चन एकदम से बहुत सारे बढ़ गए ना। तो अब हम ट्वेंटी ट्वेंटी फोर जो बच्चे देख रहे हैं वो ट्वेंटी ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव वाले, अब उनके लिए क्या है, किस लेवल पे तैयारी करें हम, क्या अपनी, क्योंकि तीन बार ऐसा पेपर आया है, ऐसी तैयारी करें, या फिर अब एकदम से बीच में आ गया था ऐसा खतरनाक डिफिकल्ट पेपर ट्वेंटी ट्वेंटी वन में, तो क्या ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में एकदम से डिफिकल्ट आने वाला है? तो देखो बेटा बात यह है कि तुम जुआ नहीं खेल सकते अपने करियर के साथ, है ना।
अपने करियर के साथ जुआ नहीं खेलना चाहिए। अगर तुम तैयारी किसी पर्टिकुलर पेपर के हिसाब से करके जा रहे हो तो तुम अपने भविष्य के साथ जुआ खेल रहे हो। तुम्हारी तैयारी इस लेवल पे होनी चाहिए हमेशा। मैं बता रहा हूँ दुनिया में कोई नहीं बता सकता किस लेवल पे आएगा। हाँ, किससे कितने क्वेश्चन आएंगे वाली चीज लगभग सेम रहती है, वो मैंने चैप्टर वाइज तुम्हें करवाया। पर अगली बार इनमें से किसके जैसा दिखने वाला है पेपर नहीं बता सकते। हो सकता है इसके जैसा दिखे, हो सकता है इसके जैसा दिखे, हो सकता है बीच में कहीं दिखे। तो ये कोई नहीं बता सकता, जो पेपर बनाने वाला है उस तक को नहीं पता, तुम्हें नहीं पता चीजें कैसे काम करती है। तो तुम्हें अपनी तैयारी हमेशा 2021 के लेवल पर रखनी है और हम हमेशा उस लेवल पर रखेंगे। कई बार बच्चे हो जाते हैं, जैसे 2020 में क्या हुआ था, जब एकदम से आसान पेपर आ गया था तो बहुत सारे यूट्यूबर ने सिर्फ फॉर्मूला बेस्ड पढ़ाया, फॉर्मूला बेस्ड पढ़ाया, फॉर्मूला बेस्ड पढ़ाया, सब पढ़ाया। पर हमने भाई तब भी सब कुछ करा, एस सी वर्मा भी करवाई, सब करा हमने अपना, और बहुत आसान आसान करे। बच्चे खुश थे जब पढ़ रहे थे। हमारे वाले बच्चे थोड़ा गुस्से थे कि सर आप इतना डिफिकल्ट क्यों पढ़ा रहे हो, पर जब पेपर दे के आए तो फोड़ के आए ये बच्चे, फोड़ के आए। बाकी सबकी हालत खराब हो गई, बाकी सबकी हालत खराब हो गई क्योंकि पढ़े ही नहीं थे उस लेवल पे। तो तुम समझो पेपर ऐसा आ गया ठीक है भाई, आसान आ गया ठीक है, पर तुम्हारी तैयारी, हमारी तैयारी हमेशा इस लेवल पे होगी। अगर तुम मेरे पास आओगे ध्यान रखना 2016 2021 में जैसा पेपर आता है हम इस लेवल की तैयारी हमेशा करेंगे, ठीक है भाई। बाकी मैंने बता दिया था, टेलीग्राम चैनल है at the rate NEET underscore physics, join कर लेना। यहाँ पे तुम्हें बहुत सारा कंटेंट मिल जाएगा, फ्री का कंटेंट है मेरी वेबसाइट पे, ये सारी लिंक डिस्क्रिप्शन में डली है। बाकी जो बच्चे प्रॉपरली मेरे बैच में आके पढ़ना चाहते हैं वो मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर देना। डिस्क्रिप्शन उस बैच का डिस्क्रिप्शन में वीडियो मिल जाएगा, है ना, प्रीमियम ग्रुप के बारे में भी और बैच के बारे में, है ना। बाय बाय गाइस, अच्छा लगे तो भाई शेयर कर देना अगर तुम्हें लगता है ये एक्चुअल में इन्फॉर्मेटिव तुम्हें इन्फॉर्मेशन मिली है ना। छोटा सा चैनल है, सपोर्ट करो ताकि और सब्सक्राइबर बढ़े, और तुम भी सब्सक्राइबर कर देना, लाइक कर देना, है ना, क्योंकि पूरा ओरिजिनल कंटेंट लेके आता हूँ जो हेल्प करता है तुम्हें एक्चुअली प्रिपरेशन में, है ना। चलो बाय।